दोस्तों welcome back to my channel Comics Club. दोस्तों, Raj ka Raj Nagraj की कॉमिक्स आई थी एक बहुत पहले, एक सिंगल विशेषांक है ये, सिंगल स्टोरी है। मैं इसको क्यों रिव्यू करने जा रहा हूँ दोस्तों, मैं ये वीडियो इसलिए बनाना चाहता हूँ क्योंकि मुझे इसमें एक बड़ी अच्छी सी फीलिंग मिली, मैं शेयर करना चाहता हूँ आप लोगों के साथ भी। और इसी तरह की एक और वीडियो है मेरे पास में जो है Nagina ka Jaal के रिलेटेड। दोस्तों ये जो मैंने एक्सपीरियंस किया दोस्तों मेरे लिए बहुत गजब का था और वही चीज़ मैं आप लोगों को भी देना चाहता हूँ। शायद आप लोगों को भी पसंद आए। मुझे थोड़ा सा बहुत अच्छा लगा, थोड़ा सा नहीं, इनफैक्ट मैं, मैं पहले इसी की बात करूँगा क्योंकि मुझे इसने तो मतलब मेस्मराइज कर दिया था। चलिए तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं बताना चाहूँगा ये जो इन्होंने कवर लिया है इसमें थोड़ा सा गड़बड़ तो ज़रूर किया है कि कटिंग थोड़ी गड़बड़ हो गई है, थोड़ा साइज़ वाइज में थोड़ा इशू हो गया है, बट ओवरऑल इस बुक में कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। थर्टी रुपीज़ इसका मूल्य है, संख्या नंबर पाँच है। ये डेफिनेटली ये पुरानी बुक है, आज की डेट में अगर आप इसे लेने जाएंगे तो ये आपको ग्लॉसी पेपर में मिलेगी और ये बहुत एक्सपेंसिव पड़ेगी। लेकिन जो इसकी यूएसपी है वो ये है दोस्तों कि ये पुराने पेपर पे प्रिंटेड है। दोस्तों देख सकते हैं, अनटच एडिशन है दोस्तों, और इस पे कोई भी किसी तरह का कलरिंग का काम या किसी भी तरह की छेड़छाड़ नहीं की है। ये जो शुरू में जो कॉमिक्स बनी थी ये वही कॉमिक्स है दोस्तों, बस इन्होंने इसको कवर अलग मारा है। चलिए तो अंदर की तरफ बाद में चलते हैं, जो कि बहुत ही कमाल का एक्सपीरियंस होने वाला है। पहले मैं बाहर का दिखा देता हूँ एक बार, इस कवर पे मत जाना दोस्तों, ये कोई इतना मैटर नहीं करता है। दोस्तों दिखाना चाहूँगा यहाँ पे कुछ पुरानी एड्स डाली हैं, बट वो पुराने वाली ओरिजिनल एड्स नहीं है, रीप्रिंट की ऐड है। डेफिनेटली ये रीप्रिंट है दोस्तों। देखिए बासठ पेज में इन्होंने ख़त्म कर दिया इसको, हेड्रॉन की ऐड है पीछे। अब मैं अंदर की तरफ दिखाना चाहूँगा दोस्तों, इधर ऑर्डर ऑफ बेवल का ऐड है जो कि रीप्रिंट को दिखाती है। देखिए दोस्तों यहाँ पे Nagraj की शेल का जो स्किन का जो वो है, सॉरी शेल बोल रहा था, स्किन का जो कलर है वो देखिए ग्रीन से थोड़ा सा अलग है, जो कि पहले हमें शुरू में मिलता था। और कलर कलरिंग देखिए दोस्तों, कलरिंग ओरिजिनल है और ये पेपर एडिशन है दोस्तों, पेपर। और ये बहुत, ये देखिए ये बहुत अच्छा फील दे रही है दोस्तों, मेरे को बहुत कमाल की फीलिंग है क्योंकि कलरिंग को लेके मैं हमेशा से फैसिनेटिंग हूँ कि कलरिंग को ना ये बहुत छेड़छाड़ कर देते हैं, जिसकी वजह से जो फील हमें इन कॉमिक्स में मिलता था वो हमें अभी करंट वाली कॉमिक्स में नहीं मिलता है। ये जो छोटी छोटी मिस्टेक्स होती थी, जैसे कलरिंग थोड़ी सी बाहर निकल रही है बॉडी से, या प्रॉपरली जो है वो जिस जैसे ये, ये वाला सीन दिखाना चाहूँगा आपको। ये देखिए यहाँ पे कलरिंग देखिए, ये, ये ब्लू वाला ये यहाँ पे बाहर निकल रहा है, इस तरह की चीज़ें। तो ये जो फील देती थी, ये बचपन में जो फील आता था कि हाँ ये देखिए यहाँ पे थोड़ा सा ये गड़बड़ है, इस तरह की चीज़ें देखने को मिलती थी। और देखिए कलरिंग को किस तरह से फिक्स किया हुआ है, एकदम वो जो फीलिंग आ रही है पुरानी नॉस्टैल्जिया वाली, वो गजब की है दोस्तों। देखिए यहाँ पे देखिए दोस्तों कलरिंग को एक बहुत, कलरिंग एक बहुत बड़ा रोल प्ले करती है, जो कि आज की डेट में इन्होंने छेड़ छेड़ के ख़राब कर दिया है बैकग्राउंड को, जो कि देखिए कितना अच्छा लग रहा है। तो ये वाले एडिशंस कुछ आए हैं मेरे पास इस तरह के, मैं एक बार आपको पूरा दिखा देता हूँ दोस्तों। देखिए तो अगर कोई बायर इंटरेस्टेड है तो मुझे कांटेक्ट कर सकता है, क्योंकि ये वाले एडिशंस मैं सबको देना चाह रहा हूँ कि जो जो इसके आ, इसको ख़रीदना चाहते हैं वो कांटेक्ट कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो ये बहुत कमाल का एक्सपीरियंस हो सकता है, आपको मिल सकता है। तो इस इसका एक एडिशन तो डेफिनेटली मैंने अपने पर्सनल में तो डाल ही लिया है। नाउ Raj ka Raaj में भी वही सेम चीज़ मुझे देखने को मिली दोस्तों। ये भी पेपर एडिशन है और ये पुराना एडिशन है। ये देखिए अंदर की तरफ जो फीलिंग आती है कलरिंग को लेके वो बहुत कमाल की है। जो पेपर पे जो ये छापते थे वो बहुत अच्छा था। मैं ग्लॉसी का फ़ैन नहीं हूँ दोस्तों इतना बड़ा, तो इसलिए मुझे यहाँ ये पेपर पे जो फील आ रहा है वो बहुत ही अच्छा आ रहा है। देखिए प्रॉपर पिन लगी हुई है दोस्तों, देखिए कितनी कमाल की है। नहीं ये बाइंड की हुई है, sorry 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 my mistake, ये बाइंड की हुई है। ये देखिए यहाँ पे जो पिन वाले एडिशन थे वो मुझे ज़्यादा अच्छे लगते थे। खैर मैं थोड़ा ओल्ड स्कूल टाइप हूँ, आप में से शायद कुछ लोग मेरी इन बातों से थोड़ा सा विपरीत सोच रखते होंगे, उनसे मैं क्षमा चाहूँगा। और इसमें दोस्तों, इसमें भी I guess bind ही की हुई है, इसमें भी पिन नहीं है, प्रॉपर बाइंड है। यस इसमें भी प्रॉपर बाइंड है, बट जो जो पहले आती थी बचपन में हम लोग जिसे रीड करते थे वो प्रॉपर पिन वाली होती थी। दोस्तों इसको तो देखने के बाद मतलब मुझे मुझे पूरा अपना बचपन याद आ गया, एक बार रिवाइंड हो गया था मेरे सामने, इसलिए मैंने इस पर एक वीडियो बनाने की सोची ताकि मैं आप लोगों को ये एक्सपीरियंस दे सकूं कि मैंने जो फील किया है। देखिए दोस्तों क्या गजब का लग रहा है दोस्तों। ये सारा जो पॉसिबल हुआ है because of the paper and original printing. ये जो ओरिजिनल प्रिंटिंग है ना, इसकी वजह से डेफिनेटली ये आरसी ने शायद इसको रीस्टॉक किया होगा, उनके पास ये पुराने प्रिंट्स पड़े होंगे या समथिंग लाइक that जिसको इन्होंने बाइंड करके दिया होगा मार्केट में। तो ये बहुत कमाल का है। चलिए तो दोस्तों इसी रिव्यू, ये जो रिव्यू तो नहीं कहूँगा मैं इसको, मतलब ये जो एक्सपीरियंस है इसको शेयर करते हुए मैं इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करूँगा। अगर आप ये लेना चाहते हैं तो मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं आप, सो that आप भी इस चीज़ को एक्सपीरियंस कर पाए। ठीक है दोस्तों, मेरे पास कुछ ही एडिशंस हैं, ज़्यादा नहीं है। इसके थोड़े हैं, इसका तो मेरे पास में शायद दो या तीन पीस ही हैं, दो पीस ही अवेलेबल है, तो आप इमीडिएटली कांटेक्ट कर लीजिएगा जो भी लेना चाहते हैं। धन्यवाद दोस्तों, मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।